धार्मिक ग्रंथों में सूर्यदेव को प्रत्यक्ष देवता माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र में सूर्य को ग्रह का राजा कहा जाता है। सूर्यदेव प्रसिद्धि, पद, कार्य और आत्मा का कारक ग्रह हैं। इक्कीस जून को सूर्य उत्तरायण से dakshinayan में प्रवेश कर चुके हैं। यह दिन साल का सबसे बड़ा दिन था और रात दस घंटे की होगी। dakshinayan अगले छह महीने तक जारी रहेगा। इसके साथ ही वर्षा ऋतु का आरंभ भी हो जाएगा। dakshinayan की अवधि में सूर्य कर्क से धनु राशि में संचार करते हैं और इससे पितरों का दिन और देवताओं की रात्रि की शुरुआत हो जाती है। देखिए, हिंदू कैलेंडर के अनुसार जब सूर्य मकर राशि से मिथुन राशि तक की यात्रा करते हैं तो इस अवधि को उत्तरायण कहा जाता है। सूर्य के उत्तरायण की यह अवधि छह महीने की होती है। जब सूर्य कर्क राशि से धनु राशि तक भ्रमण करते हैं तो इसे dakshinayan कहा जाता है। कहते हैं कि dakshinayan नकारात्मकता का प्रतीक होता है और उत्तरायण को सकारात्मकता का प्रतीक माना जाता है। सौर मास का आरंभ सूर्य संक्रांति से होता है और एक संक्रांति से अगली संक्रांति तक का समय सौर मास कहलाता है। आपको बता दें कि मान्यताओं के अनुसार dakshinayan काल को devtao ki ratri माना जाता है। साथ ही dakshinayan के दौरान रातें बड़ी हो जाती हैं और दिन छोटे हो जाते हैं। वहीं ज्योतिष शास्त्र के अनुसार dakshinayan के दौरान सूर्य दक्षिण की ओर झुका हुआ रहता और गति करता है। वहीं विवाह, मुंडन, उपनयन आदि जैसे विशेष शुभ कार्य dakshinayan के दौरान वर्जित माने जाते हैं और इस अवधि में तीन ऋतुएं होती हैं, वर्षा, शरद और हेमंत। वहीं तामसिक प्रयोगों के लिए dakshinayan का समय उपयुक्त माना जाता है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए आप देखते रहिए next nine spiritual. तब तक के लिए धन्यवाद।